हेलो मेरे प्यारे साथियों, मैं विजय मौर्य आप सभी को एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, Simple interest. प्यारे साथियों, Simple interest को हम लोग क्या बोलते हैं हिंदी में? साधारण ब्याज बोलते हैं। ठीक है, तो ये तो आपको सबको पता होगा, Simple interest का मतलब होता है साधारण ब्याज। मतलब आज हम आपका Simple interest मतलब साधारण ब्याज टॉपिक स्टार्ट करेंगे। मेरे प्यारे साथियों, ये टॉपिक बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, इसमें मुश्किल से आपके तीन लेक्चर लगेंगे। ठीक है, अगर मैं तीन लेक्चर की बात करूं तो पहले लेक्चर की हम लोग बात करेंगे, इसमें समझेंगे बेसिक सवाल। ठीक है, बेसिक सवाल। दूसरे लेक्चर में हम पढ़ेंगे क्या, दूसरे लेक्चर में जिसमें गुना वाले सवाल होंगे, बोले इतने वर्ष में राशि इतने गुना हो जाती है, दर ज्ञात करो, इतने परसेंट से इतने गुना हो जाती है, समय ज्ञात करो। जहाँ पे गुना का इस्तेमाल होगा वो हम क्या करेंगे, सेकेंड लेक्चर में पढ़ेंगे। और थर्ड लेक्चर में हम पढ़ेंगे, थर्ड लेक्चर में हम पढ़ेंगे मिक्स सवाल। थर्ड लेक्चर में हम पढ़ेंगे मिक्स सवाल। ठीक है, जो बच्चे कुछ सवाल होंगे Simple interest के, वो हम थर्ड लेक्चर में कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, अच्छा मेरे प्यारे साथियों, आप सभी की, आप में से कुछ साथियों की रिक्वायरमेंट थी कि सर थोड़े लेक्चर बड़े बनाओ, जबकि हम परसेंटेज और लाभ हानि हमने पढ़ा हुआ है, तो उसमें हमने जो लेक्चर थोड़े छोटे छोटे बनाए हुए हैं, लेकिन अब हम लेक्चर थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे। अच्छा, लेक्चर बड़ा बनाने से थोड़ा फ़ायदा ही मिलेगा, आपके सवाल भी ज़्यादा हो जाएंगे एक लेक्चर में। ठीक है, चलो तो अब यहाँ पर हम समझने का प्रयास करते हैं Simple interest क्या है, कैसे सॉल्व करना पड़ता है, क्या बेसिक बातें हैं, इन सभी चीज़ों को हम जानने का प्रयास करते हैं। अब देखो, यहाँ पर हम जब Simple interest की बात करते हैं तो जो Simple interest में कुछ हम टर्म्स को पढ़ेंगे, उन्हीं टर्म्स का इस्तेमाल आपका कंपाउंड इंटरेस्ट मतलब चक्रवृद्धि ब्याज में भी होगा। तो चलो शुरुआत करते हैं Simple interest की। आज का लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आज का लेक्चर आपको समझ नहीं आएगा तो आपको आने वाले दो लेक्चर में भी दिक्कत होगी। ठीक है, तो मेरा मानना है कि आप इस लेक्चर को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस लेक्चर में आप बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। अगर आपने पहले से पढ़ रखा है फिर भी आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को ज़रूर मिलेगा, ऐसा मेरा विश्वास है। ठीक है, तो बाकी जिन्होंने नहीं पढ़ा हुआ उनके लिए तो सीखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो मेरे प्यारे साथी, शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, समझते हैं कुछ बेसिक बातें। अगर हम Simple interest की बात करें, इंटरेस्ट की बात करें तो इंटरेस्ट क्या है, सभी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं मूलधन। सबने सुना होगा भाई मूलधन। मूलधन क्या होता है? मूलधन को हम प्रिंसिपल कहते हैं, पहली बात तो समझ लो। इसके बाद हम मिश्रधन की बात करें, मैं सभी चीज़ लिख ले रहा हूँ फिर समझाऊंगा, बेस सभी को एक एक करके समझाऊंगा। मिश्रधन को रिप्रेजेंट करेंगे ए से, ए मतलब होता है अमाउंट। फिर हमारा अगर हम लोग ब्याज की बात करते हैं तो ब्याज क्या होता है, आई से रिप्रेजेंट करते हैं इंटरेस्ट। और ब्याज हमारा दो तरह का होता है, Simple interest और कंपाउंड इंटरेस्ट। Simple interest का मतलब हो गया साधारण ब्याज, और सी आई का मतलब क्या हो गया, कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट मीन्स होता है चक्रवृद्धि ब्याज। अब समझते हुए चलेंगे, अब समझेंगे मूलधन क्या है, मिश्रधन क्या है, ब्याज क्या है। इसके बाद दर और समय, ठीक है। अगर हम दर की बात करेंगे तो दर को हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे आर से, ठीक है, ये जानते ही होंगे, दस परसेंट, बीस परसेंट। इसके बाद हमारा समय, समय को हम रिप्रेजेंट करेंगे किससे, समय को रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग टी से। दर को आर से, समय को रिप्रेजेंट करेंगे यहाँ पर टी से, ठीक है। चक्रवृद्धि ब्याज में जो है हम समय को एन से भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, किसी से भी आप किसी से भी आप किसी भी सिंबल को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलो यहाँ पर फिलहाल अभी हम Simple interest पर फोकस करेंगे, है ना। यहाँ पर सी आई के बारे में नहीं पढ़ेंगे, जब सी आई हम पढ़ेंगे, चक्रवृद्धि ब्याज अलग से टॉपिक है, उसको जब पढ़ेंगे तो वहां पर हम सी आई के बारे में बात करेंगे। अभी यहाँ पर हम केवल और केवल साधारण ब्याज के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं एक एक करके समझने की। देखो सबसे पहले लिखा हुआ है मूलधन, ठीक है। मूलधन का मतलब क्या है, मूलधन होता क्या है, उसको समझ लेते हैं। मेरे प्यारे साथियों, मूलधन को रिप्रेजेंट करते हैं हम पी से। अब मान लीजिए हुआ क्या, आपने क्या किया, किसी साथी को, अपने किसी साथी को चार हजार रुपये उधार दिया। समझते हुए चलिएगा, चार हजार रुपये आपने उधार दिया, तो जो राशि आपने उधार दी वही कहलाती है आपकी मूलधन। जो राशि आप किसी को उधार देते हैं या किसी से उधार लेते हैं, राशि कहलाती है क्या, मूलधन। अब हुआ क्या, आपने चार हजार रुपये उधार दिया था, दो वर्ष बाद उसने क्या करा, आपको पाँच हजार रुपये वापस कर दिया। समझ गया ना, आपने अपने साथी को कितना रुपये दिया था, चार हजार दिया था, दो वर्ष बाद उस साथी ने पाँच हजार रुपये लाकर दिया, ठीक है, पाँच हजार रुपये लाकर आपको दिया। तो जो राशि वापस करी जाती है, जो राशि वापस करी जाती है वही कहलाती है मिश्रधन, मतलब अमाउंट कहलाता है। इतनी सी बात आपको समझ आ रही होगी। फिर समझिएगा, जो राशि आप किसी को उधार देते हैं या लेते हैं वही राशि कहलाती है मूलधन। यहाँ पर चार हजार रुपये उधार दिया तो चार हजार रुपये मूलधन हो गया। जो राशि आपको वापस करी जाती है या किसी को आप वापस कर देते हो वही राशि कहलाती है मिश्रधन। तो पाँच हजार रुपये वापस करा, ठीक है, तो पाँच हज़ार रुपये क्या हो गया यहाँ पर, मिश्रधन हो गया। अब यहाँ पर एक बात समझिए भाई, आ, आपने क्या किया था, चार हज़ार रुपये आप, दिया था, लेकिन राशि उसने वापस कितनी करी, पाँच हज़ार वापस करी, जबकि वापस कितनी करनी चाहिए थी मेरे भाई, चार हज़ार जब लिया था तो चार हज़ार ही तो वापस करना चाहिए था, लेकिन पाँच हज़ार रुपये वापस करी, तो एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा वापस करी है, एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दिया है। और जो राशि एक्स्ट्रा वापस हो रही है, ठीक है, जो एक्स्ट्रा राशि होती है वही कहलाता है हमारा ब्याज। तो यहाँ पर एक हज़ार रुपये का आपका क्या होगा, इंटरेस्ट हो जाएगा। एक हज़ार रुपये का क्या हो जाएगा, इंटरेस्ट हो जाएगा। इतनी सी बात आपको समझ आ गई होगी।
मैंने बहुत ही आसान तरीके से एग्जाम्पल लेके समझाया, समझ आया? जो वापस कितनी राशि करी गई पाँच हज़ार, एक्स्ट्रा कितना वापस करा गया एक हज़ार, जो एक्स्ट्रा राशि होती है वही कहलाता है हमारा क्या, ब्याज। ठीक है। अच्छा, अगर ये राशि हम प्रतिशत में निकालेंगे कि कितने प्रतिशत एक्स्ट्रा वापस करी गई है तो वही कहलाती है दर। ठीक है, और समय आप लोग जानते हो दस, दो वर्ष तीन वर्ष, उसमें कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। अब यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर अब हम बात करें ब्याज की, ब्याज की बात तो हमने कर ली कि ब्याज यहाँ पर एक हज़ार हो गया। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं Simple interest की। Simple interest क्या है इसको समझिए। Simple interest को हम लोग बोलते क्या है, साधारण ब्याज, और ये है क्या, इसको समझने का प्रयास करते हैं। ठीक है, देखो Simple interest क्या है, जो ब्याज, जो ब्याज आपका मूलधन पर लगता है, जो ब्याज आपका मूलधन पर लगता है वही कहलाता है आपका Simple interest. समझ पा रहे होंगे। जैसे मान लो आपने किसी को दो हज़ार रुपये वापस करा और दस परसेंट की दर से ब्याज लगा रहे हो, तो हर वर्ष क्या होगा, दो हज़ार रुपये पर ही ब्याज लगेगा, हर वर्ष दो हज़ार रुपये पर ही ब्याज लगेगा। तो जो ब्याज केवल और केवल मूलधन पे लगता है वही कहलाता है हमारा क्या, Simple interest. जबकि अगर हम चक्रवृद्धि ब्याज की बात करें तो चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, पहले वर्ष तो मूलधन पे लगता है, तो पहले वर्ष तो दो हज़ार पे लगेगा, फिर क्या होगा, दूसरे वर्ष लगेगा मिश्रधन पे, ठीक है, फिर तीसरे वर्ष भी किस पे लगेगा, मिश्रधन पे लगेगा, चौथे वर्ष भी किस पे लगेगा, मिश्रधन पे लगता है। तो वो हम बाद में पढ़ेंगे, जब हम चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम आपको समझाएंगे। अभी अभी इतना समझ लीजिए यहाँ पर कि जो हमारा Simple interest होता है, साधारण ब्याज जो होता है वो केवल और केवल मूलधन पे लगता है। आप समझिए हर बार अगर दो हज़ार रुपये पे लगेगा तो क्या होगा, और दस परसेंट दर से लगेगा तो हर वर्ष क्या होगा, ब्याज कैसा आएगा, हर वर्ष का जो ब्याज आएगा वो कैसा आएगा, समान आएगा। हर वर्ष का ब्याज कैसा आएगा, प्रत्येक वर्ष का ब्याज कैसा आएगा, समान आएगा। समान क्यों आएगा, क्योंकि हर बार किस पे लग रहा है, जो राशि उधार दी दो हज़ार उधार दी दो हज़ार पे लग रहा है, और दर भी कितनी है आपकी समान, दस परसेंट है, तो ब्याज भी कैसा हो जाएगा, समान हो जाएगा। आपका ब्याज अलग अलग तभी होगा, साधारण ब्याज आपका अलग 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 तभी होगा हर वर्ष के लिए जब आपका ब्याज हर ब्याज की दर जो है, दर है, दर हर वर्ष के लिए अलग अलग होगी। जब प्रत्येक वर्ष के लिए दर अलग अलग होगी तो प्रत्येक वर्ष के लिए ब्याज भी अलग अलग हो जाएगा। तो इतनी सी बात आपको समझ में आ रही होगी। अच्छा, और अच्छे समझने का प्रयास करते हैं इसको। जैसे मान लीजिए, जैसे मान लो आपने पाँच हज़ार रुपये क्या करा, किसी उधार दिया और दस परसेंट की दर से उधार दिया, तो पहले वर्ष का ब्याज कितना आएगा। हालांकि इन चीज़ों का जो है इस्तेमाल सॉल्व करने में कर भी सकते हो, अदरवाइज सबसे बेस्ट ऑप्शन ये है कि आप सीधे सीधे एक फॉर्मूला होता है Simple interest बराबर पी आर टी बटे हंड्रेड, इसको अभी हम सीखेंगे। पहले यहाँ पे समझ लो मैं क्या समझाना क्या चाह रहा हूँ। देखो पाँच हज़ार रुपये पर पाँच हज़ार रुपये उधार दिया, दस परसेंट की दर से जो है ब्याज लग रहा है, तो दस परसेंट का मतलब दस बटे सौ हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो पाँच सौ रुपये का ब्याज लगेगा एक वर्ष में।
ठीक है, तो एक वर्ष बाद देखो अगर पाँच हज़ार रुपये उसने लिए थे तो एक एक वर्ष बाद जो है पाँच सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। अगर उसने एक वर्ष बाद वापस कर दिया तो कितना वापस करेगा, पचपन सौ रुपये वापस करेगा। समझिएगा, अगर एक वर्ष बाद उसने वापस कर दिए तो पचपन सौ रुपये वापस करेगा। लेकिन अगर हम उसने दो वर्ष बाद वापस करे हैं तो पहले वर्ष ब्याज कितना लगा पाँच सौ, दूसरे वर्ष का भी तो ब्याज पाँच सौ हो जाएगा फिर। तो अगर दो वर्ष बाद वापस करेगा तो छः हज़ार वापस करेगा, क्योंकि पहले वर्ष का ब्याज हो गया पाँच सौ, दूसरे वर्ष का ब्याज भी कितना हो गया पाँच सौ, तो ओवरऑल कितना ब्याज हो गया एक हज़ार, पाँच हज़ार लिए तो उधार, ठीक है, एक हज़ार का ब्याज लग गया तो कितने वापस करेगा, छः हज़ार वापस करेगा। अगर पूछेंगे तीन वर्ष बाद कितना वापस करेगा तो तीन वर्ष का ब्याज कितना पंद्रह सौ हो जाएगा, तो छः हज़ार पाँच सौ वापस करेगा। तो इस तरह से ये ब्याज का प्रोसेस होता है, ठीक है। अब देखो आपको कुछ नहीं करना है, सीधा सा Simple interest निकालने के लिए एक फॉर्मूला याद रखना है, सभी को पता होगा, P R T upon hundred. Simple सा एक फॉर्मूला याद रखना है, P R T upon hundred. मेरे प्यारे साथियों, इसका मतलब क्या है, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय और बटे कितना सौ। सबने फार्मूला ये पढ़ रखा हो तो इसमें किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। तो बस ये फार्मूला हमने लगाना है। अब यहाँ पर मेरे प्यारे साथियों एक बात समझ लो, एक तो हमारे पास एस आई मतलब साधारण ब्याज की बात हो रही है, मूलधन की बात हो रही है, दर की बात हो रही है, समय की बात हो रही है। तो यहाँ पर चार पद हैं, एक साधारण ब्याज, मूलधन, दर और समय। कितने पद हैं? चार। अब चार में से कोई भी तीन का मान दे देगा आपसे, चौथे का मान पूछ लेगा, बस इस तरह से सवाल पूछे जाते हैं। अब चार में से क्या करेगा, कोई भी तीन पदों का मान दे देगा और आपसे चौथे का पूछ लेगा। जैसे मान लो साधारण ब्याज दे दिया, मूलधन दे दिया, दर दे दिया, तो क्या पूछ लेगा, समय पूछ लेगा। अगर मूलधन दिया हुआ है, दर दिया हुआ है, समय दिया हुआ है, तो क्या पूछेगा उसमें, Simple interest मतलब साधारण ब्याज पूछेगा। तो इस तरह से हमें ये चीज़ें ध्यान रखनी है। अच्छा एक बात और समझ लो, फिर हम क्वेश्चंस पे जाएंगे सीधे सीधे। अच्छा, अगर हम लोग मिश्रधन की बात करें तो मिश्रधन कैसे करके बन रहा है, एक तो जो राशि आपने दी उधार मूलधन, और इसके बाद आपको क्या मिला, साधारण ब्याज मिला, साधारण ब्याज। तो मूलधन और ब्याज को मिला के जो राशि बन रही है वही तो हमारा क्या होता है, मूलधन होता है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है मूलधन प्लस साधारण ब्याज। अब यहाँ पे अगर हम Simple interest पढ़ रहे हैं तो साधारण ब्याज हो गया, और जब चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ेंगे तो वहां पर हम क्या हो जाएगा, मूलधन प्लस चक्रवृद्धि ब्याज हो जाएगा, तो वो हम बाद में पढ़ेंगे। फॉर्मूला हमारे पास एक ही है, ठीक है, मिश्रधन दोनों में समान रहता है, चाहे चक्रवृद्धि ब्याज हो चाहे साधारण ब्याज हो, ठीक है, मतलब फॉर्मूला दोनों के दोनों में सेम रहता है। तो ध्यान रखेंगे मिश्रधन बराबर मूलधन प्लस, सीधे सीधे हम क्या बोल सकते हैं, ए बराबर बोल सकते हैं, ए बराबर हम लोग क्या बोल सकते हैं, पी प्लस आई बोल सकते हैं। अब आई यहाँ पर क्या हो जाएगा, या तो एस आई होगा या फिर क्या होगा, सी आई होगा। तो इस तरह से इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ये बात भी आपको पता होना चाहिए। तो चलो अब सीधे सीधे हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन से समझते हुए चलेंगे, आपको चीज़ें और अच्छे से समझ में आएंगी, ठीक है।
देखो आज के लेक्चर में बता दूं, लगभग नौ या दस सवाल हैं आज के लेक्चर में। लेक्चर थोड़ा सा बड़ा होगा, समझते हुए चलिएगा। और आज के लेक्चर में हम सीखेंगे क्या, देखो पहले तो हम एसआई निकालना सीखेंगे, मूलधन निकालना सीखेंगे, दर निकालना सीखेंगे, समय निकालना सीखेंगे, चारों चीज़ें निकालना सीखेंगे। और आपको पता है कि एसआई बराबर होता क्या है, ऐसे बराबर होता है पी आर टी बटे हंड्रेड। और चार ही चीज़ हमारे पास होती हैं फार्मूले में, तो चारों के चारों चीज़ें कैसे निकालते हैं हम आज के लेक्चर में यहाँ पर सीखेंगे। तो चलो पहला क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, पाँच हज़ार रुपये की धनराशि पर दस परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर मूलधन कितना हुआ, मूलधन आपका पाँच हज़ार रुपये, मैं एक बार लिख रहा हूँ, हालांकि लिखने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। मूलधन पाँच हज़ार, दर कितना दस परसेंट, ठीक है, और समय कितना है आपका, समय है आपका दो वर्ष। तो आपसे पूछा गया है साधारण ब्याज, सिंपल सा सवाल है, ऐसे ही बराबर लगा दो पी आर टी बटे हंड्रेड। तो पी कितना है पाँच हज़ार और आर कितना है दस और समय कितना है दो वर्ष और बटे कितना सूत्र का फॉर्मूले का सौ। तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, दस दूनी बीस और बीस की जगह पचास से गुणा होगी तो एक हज़ार रुपये। तो क्या हो गया एक हज़ार रुपये। तो यहाँ पर साधारण ब्याज मतलब Simple interest कितना हो गया एक हज़ार रुपये हो गया। तो इसमें किसी को डाउट नहीं होना चाहिए, आसान सवाल है। अगर मेरे प्यारे साथियों इस सवाल में ये पूछा गया होता कि जो है पाँच हज़ार रुपये की धनराशि दस परसेंट वार्षिक दर से दो वर्ष में कितनी हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, समझ गए, कितनी हो जाएगी, तब क्या पूछते, देखो पाँच हज़ार रुपये राशि थी, कितनी हो जाएगी, तो वो हमारा पूछेंगे वहाँ पर क्या मिश्रधन, जहाँ पर कितनी हो जाएगी तो वहाँ पर हम मिश्रधन की बात करते हैं। तो पाँच हज़ार रुपये तो उधार दिए थे या पाँच हज़ार रुपये का तो मूलधन था, एक हज़ार रुपये का ब्याज लगा तो राशि कितनी हो जाएगी, छः हज़ार रुपये हो जाएगी। हालांकि इस सवाल में केवल और केवल आपसे साधारण ब्याज पूछा गया था, तो साधारण ब्याज तो हमारा एक हज़ार आ चुका है, इसमें किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर ये पूछा जाए कि कितनी हो जाएगी तो पाँच हज़ार रुपये राशि थी, एक हज़ार रुपये का ब्याज लग गया तो कितनी हो जाएगी छः हज़ार, तो मिश्रण कितना हो जाएगा इस सवाल का छः हज़ार हो जाएगा। तो इस सवाल को ये आपको याद रखनी है ये बात, ठीक है। चलो अगला सवाल देखो, नेक्स्ट सवाल क्या है, बारह सौ रुपये राशि पर साधारण ब्याज से छः महीनों में चार परसेंट वार्षिक दर से ब्याज मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी, यहाँ पर भी आपसे ब्याज पूछा गया, लेकिन क्वेश्चन सॉल्व करते समय ये बात ध्यान रखनी है, अगर दर वर्ष में है तो समय भी वर्ष में होना चाहिए। ठीक है, चार परसेंट वार्षिक दर है तो समय किस में होना चाहिए, वर्ष में। छः महीने को हम वर्ष में कैसे चेंज करेंगे, छः महीने को हम वर्ष में चेंज करने के लिए बारह से भाग कर लेंगे, तो समय कितना हो जाएगा आपका, समय कितना हो जाएगा छः बटे बारह हो जाएगा ना। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इस बात को। अब लगा दो एस आई बराबर पी आर टी, पी कितना बारह सौ रुपये, आर कितना चार परसेंट और टी कितना छः बटे बारह, छः बटे बारह, और फॉर्मूले का भी तो आएगा अपॉन में सौ, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, छः दूनी बारह, दो दूनी चार और दो बारह कितना हो जाएगा, दो गुणे बारह हो जाएगा चौबीस रुपये। तो चौबीस रुपये का क्या मिलेगा यहाँ पर, ब्याज मिल जाएगा। तो ये बात जो इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर समझने वाली, वो याद रखनी है कि अगर हमारा समय दे रखा है वर्ष में तो आपका सॉरी अगर आपकी दर वर्ष में दे रखी है तो समय भी वर्ष में होना चाहिए था, ठीक है। अगर आपकी दर वार्षिक है तो समय भी किसमें होना चाहिए था, वर्ष में होना चाहिए था। अगर दिन दे रखा होता है यहाँ पर, चलो दिन वाला सवाल अगला करते हैं, आपको वहाँ पे समझ में आएगा। ये दिन वाला सवाल देखो, आठ सौ रुपये की राशि पर पाँच परसेंट प्रति वार्षिक दर से तिहत्तर दिनों का साधारण ब्याज मिलेगा। समझ पा रहे हैं नहीं समझ पा रहे हैं? अब इसमें दर देखो दे रखा है प्रति वार्षिक, पूरे वर्ष की दर दे रखी है और तिहत्तर दिन है, तो तिहत्तर दिन को हमें वर्ष में चेंज करना पड़ेगा। तो तिहत्तर दिन को वर्ष में चेंज करने के लिए तीन सौ पैंसठ से यहाँ पर भाग करना पड़ेगा। समझ में समझ में आ रहा होगा। अब लगा दो एस आई बराबर पी आर टी, पी कितना आठ सौ रुपये, आर कितना आपका पाँच और समय कितना तिहत्तर बटे कितना तीन सौ पैंसठ और गुणे कितना आएगा सौ, सौ फॉर्मूले का दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तिहत्तर पंजे होता है तीन सौ पैंसठ, पाँच से पाँच कैंसिल, तो यहाँ पर कितना आ गया, यहाँ पर आ गया आठ रुपये, यहाँ पर कितना आ गया आठ रुपये, ठीक है। किसी को डाउट नहीं होना चाहिए, तो ध्यान रखना है। इस तरह के सवाल भी पूछे जाते हैं जिनमें समय दिनों में दे रखा होता है या महीने में दे रखा होता है, तो आसान सवाल होते हैं, बस कंसेप्ट पता होना चाहिए। चलो अगला सवाल लेते हैं। अभी तक जितने भी सवाल करे उसमें हमें दर वार्षिक दे रखी थी, और इसमें क्या बोला गया, एक हज़ार रुपये पर छः महीने का छः परसेंट वार्षिक, छः परसेंट छमाही, सॉरी छः परसेंट छमाही दर से, छः परसेंट छमाही दर से साधारण ब्याज क्या होगा। जो सवाल अब तक हमने करे थे उनमें आपकी दर वार्षिक दे रखी थी, मतलब एक वर्ष में ब्याज लग रहा था। अब यहाँ पर छः महीने आपका समय है, छः महीने आपका समय है और छः परसेंट वार्षिक दर दे रखी है, तो छः महीने में ब्याज कितनी बार लगेगा आपका। छः परसेंट छमाही का मतलब यहाँ पर है कि आपका जो ब्याज लग रहा है वो छः महीने में लग रहा है, छः महीने में एक बार लग रहा है, जबकि वार्षिक का मतलब क्या होता है, एक वर्ष में एक बार ब्याज लग रहा है। यहाँ पर क्या है, छः परसेंट छमाही दर है, इसका मतलब आपका छः महीने में एक बार ब्याज लग जाएगा। तो यहाँ पर टी कितना लेंगे, एक लेंगे। इतनी सी बात यहाँ पे समझनी है। फिर समझिएगा, फिर समझिएगा यहाँ पर आपका जो दर है वो छः परसेंट छमाही है। छः परसेंट छमाही का मतलब है हर छः महीने में ब्याज लगेगा, मतलब छः महीने में, पहले छः महीने में एक बार ब्याज, फिर अगले छः महीने में एक बार ब्याज, फिर अगले छः महीने में एक बार ब्याज, ऐसे करके लगेगा। अब यहाँ पे समय कितना दे रखा है, केवल और केवल छः महीने, तो पहले छः महीने में एक ही बार तो ब्याज लगेगा, तो टी कितना लेंगे यहाँ पर एक, और रेट कितना लेंगे छः परसेंट, ठीक है। अगर यहाँ पर बारह महीने का समय दे रखा होता, बारह महीने में ब्याज कितना लगेगा, तो टी बराबर कितना लेते, तो टी बराबर वहाँ पर दो लेते, ठीक है। समझ पा रहे हैं आप नहीं? तो यहाँ पे लगा दो एस आई बराबर पी आर टी, एक हज़ार पी आर, आर कितना छः परसेंट और समय कितना लेंगे यहाँ पर एक, तो यहाँ पर कितना आएगा साठ रुपये का ब्याज लगेगा, साठ रुपये का ब्याज लगेगा। किसी को भी इस सवाल में भी डाउट नहीं होना चाहिए था, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगर किसी भी सवाल में डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, आपके लिए चैटिंग के लिए एक ग्रुप बना रखा है, ठीक है। चलो अगला सवाल देखो। अब तक जितने भी हमने सवाल करे हैं उसमें हमने साधारण ब्याज निकालना सीखा। अब अगर हम सवाल देखें तो बोला गया है किस राशि पर, किस राशि पर मतलब मूलधन पूछा गया है, साधारण ब्याज छः महीनों में, छः महीनों में चार परसेंट वार्षिक दर से एक सौ पचास रुपये ब्याज मिलेगा। अब यहाँ पर हमें ब्याज मतलब ऐसा ही बराबर दे रखा है कितना डेढ़ सौ, और हमसे P मतलब राशि पूछी गई है। अब यहाँ पे समझिएगा R बराबर कितना है चार परसेंट वार्षिक, T कितना लेंगे, समझिए T कितना लेंगे। T यहाँ पर देखो किस पे डिपेंड कर रहा है आपका, चार परसेंट वार्षिक है, मतलब वर्ष में दे रखा है समय, वार्षिक दर दे रखी है, सॉरी वार्षिक दर दे रखी है, तो आपका छः बटे कितना रह जाएगा यहाँ पर बारह से भाग करना पड़ेगा, समय किस में चेंज करना पड़ेगा वर्ष में, समझ में आ रहा होगा। दर हमारा किस में दे रखा है वार्षिक, तो हमारा समय कितना हो जाएगा छः बटे बारह, ठीक है। अगर यहाँ होता चार परसेंट छमाही तो छः महीने में ब्याज कितनी बार लगता, एक बार, समझिएगा। अगर यहाँ चार परसेंट छमाही दे रखा होता तो छः महीने में ब्याज कितनी बार लगता, एक बार, तो टी कितना लेते यहाँ पर एक लेते, टी कितना लेते एक लेते। फिलहाल यहाँ पर क्या है चार परसेंट वार्षिक है, तो दर आपकी वार्षिक मतलब एक बार में, एक वर्ष में एक बार ब्याज लग रहा है, वर्ष में ब्याज लग रहा है, तो यहाँ पर समय कितना हो जाएगा छः बटे बारह हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो फॉर्मूला लगाओगे तो ऐसा ही बराबर क्या होता है, ऐसा ही बराबर होता है P R T, P R T बटे क्या होता है हंड्रेड होता है। ऐसा ही कितना है आपका एक सौ पचास, जो चीज़ पता है वो चीज़ लिख लो। पी हमसे पूछा गया है, आर हमारा कितना है चार, टी हमारा कितना है छः बटे बारह, और गोड़े में बटे में कितना आएगा सौ आएगा। बस अब इसको सॉल्व कर लीजिए, छः दूनी बारह, दो से दो दूनी चार, दो से कैंसिल करा पचास हो गया। जब हम एक सौ पचास की और पचास की गुणा करेंगे क्रॉस तो कितना हो जाएगा आर बराबर हो जाए, पी बराबर हो जाएगा सात हज़ार पाँच सौ। पी बराबर कितना हो जाएगा सात हज़ार पाँच सौ। किसी को भी इस सवाल में भी डाउट नहीं होना चाहिए था। तो यहाँ पर जो मूलधन है वो कितना हो गया सात हज़ार पाँच सौ रुपये हो गया। चलो और देखो अगले सवाल, आपको और चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। यहाँ पर देखो तो क्या बोला गया है, दस हज़ार पाँच सौ तीस रुपये की राशि पर पाँच वर्ष के अंत में साधारण ब्याज छः हज़ार तीन सौ अठारह मिलता है, प्रतिशत प्रति वर्ष ब्याज की दर, मतलब यहाँ पर दर पूछा गया है। अब देखो फिर से फार्मूला लगा दो, एस आई बराबर पी आर टी बटे कितना हंड्रेड, ठीक है। एस आई कह रहा है साधारण ब्याज कितना है छः हज़ार तीन सौ अट्ठारह रुपये, और हमसे पी कह रहे हैं दस हज़ार पाँच सौ तीस राशि पर, तो दस हज़ार पाँच सौ तीस जो है आपका क्या है, मूलधन है। अच्छा, दर हमें निकालनी है और समय कितना है, पाँच वर्ष के अंत में, तो समय दे रखा है पाँच वर्ष बट्टे सौ, बस फॉर्मूला लगा देना है, बहुत ही आसान तरीका है, कोई दिक्कत किसी को नहीं होनी चाहिए। देखो भाई यहाँ पे जीरो से जीरो कैंसिल कर दो, यहाँ पर पाँच से कैंसिल करो, नीचे पाँच दूनी दस। अच्छा, अगर एक हज़ार तिरपन से काटेंगे इधर छः हज़ार तीन सौ अठारह को, तो छः भाग जाएगा, छः भाग जाएगा, तो छः अपॉन एक हो जा रहा है ना, है ना, छः, तो ये हमारा कैसे करके बनेगा, देखो ये हमारा बनेगा छः बटे एक बराबर उधर आपका ऊपर आर बटे नीचे दो बच रहा है, क्रॉस मल्टीप्लाई होगी तो छः दूनी कितना हो जाएगा बारह परसेंट, तो बारह परसेंट यहाँ पर दर होगी, बारह परसेंट यहाँ पर क्या होगी, दर होगी। तो ये सवाल भी आपको समझ आया होगा। पिछले सवाल में हमने मूलधन निकालना सीखा, इस सवाल में हमने प्रतिशत दर निकालना सीखा। बस फार्मूला हमने एक ही लगाया, जो चीज़ पता है उसकी जगह पे लिख दो और सॉल्व कर लेते हैं। चलो अगला सवाल देखो, अगला सवाल देखो, ठीक है, ये क्या है, कितने समय में, मतलब यहाँ पर भाई आप समय निकालना सीखेंगे, यहाँ पर क्या निकालना सीखेंगे, समय निकालना सीखेंगे। बहत्तर रुपये, तो पी कितना हो गया आपका बहत्तर रुपये, ठीक है। दर कितनी है, छः सही एक बटे चार का मतलब हो गया छः चौक चौबीस और पच्चीस बटे चार परसेंट, ठीक है, पच्चीस बटे चार परसेंट दर हो गई ना, छः चौक चौबीस, छः सही एक बटे चार है, छः चौक चौबीस और ऊपर एक पच्चीस बटे चार। अच्छा, ये क्या दे रखा है, कह रहे हैं इक्यासी रुपये हो जाएगा। अब देखो फिर समझ लो, मैंने क्वेश्चन नंबर वन बताया था कोई राशि इतनी हो जाएगी, तो इसका मतलब है क्या दे रखा है, मिश्रधन दे रखा है। तो बहत्तर राशि थी, बहत्तर राशि थी और कितनी हो गई, बहत्तर थी इक्यासी हो गई, इसका मतलब ब्याज कितना मिला। अब देखो यहाँ पर जो फार्मूला पढ़ा है हमने, फार्मूला क्या पढ़ा हुआ है, फार्मूला साथियों हमने पढ़ा हुआ है एस आई बराबर पी आर टी बटे सौ, पी आर टी बटे सौ, पी पता है हमें और आर पता है, निकालना क्या है, समय निकालना है, टी निकालना है और हमें एस आई और निकालना पड़ेगा। एस आई क्वेश्चन में डायरेक्ट नहीं दिया हुआ लेकिन इनडायरेक्टली दिया हुआ है। डायरेक्टली कैसे निकालेंगे इसको, देखो बहत्तर रुपये राशि थी, इक्यासी हो गई, तो कितना ब्याज लगा, इक्यासी माइनस कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा ना। बहत्तर राशि थी, इक्यासी हो गई, तो इसका मतलब ब्याज कितना लगा, नौ का, तो ब्याज लिख दो, ब्याज के नीचे नौ लिख दो, और पी कितना बहत्तर और आर कितना पच्चीस बटे चार हो जाएगा, तो चार गुणे सौ हो जाएगा नहीं, और समय हम लोग को निकालना है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लो आसानी से। देखो पच्चीस चौका सौ हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखें तो नौ अट्ठे कितना हो जाएगा, इधर आपका बहत्तर हो जाएगा। अच्छा, चार दूनी आठ हो जाएगा, दो दूनी कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना आ जा रहा है, टी बटे दो का मतलब हो जाएगा, इधर आपका एक बच रहा है, एक बराबर टी बटे दो, मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई टी बराबर कितना हो गया, दो वर्ष हो गया। टी बराबर कितना हो गया, दो वर्ष हो गया, ठीक है। टी बराबर कितना हो गया, दो वर्ष हो गया, ठीक है। जिनको कैलकुलेशन समझ में नहीं आई दोबारा से देखो, कैलकुलेशन समझ में नहीं है दोबारा से देखो। देखो ऐसा ही बराबर हमारा क्या था, पी आर टी बटे कितना हंड्रेड, और हमारा ब्याज कितना निकाला था हमने, नौ निकाला था, और हमारा मूलधन दे रखा है बहत्तर, और दर कितनी आई थी पच्चीस बटे चार, तो सौ गुणे कितना हो जाएगा चार, और हमसे टी निकाला गया था, तो पच्चीस चौका सौ, नौ अट्ठे कितना बहत्तर, चार दूनी कितना आठ, दो दूनी कितना चार, तो इधर तो आपका नौ एकम नौ बचा हुआ है, एक बचा हुआ है, एक बराबर ऊपर कितना बचा हुआ है टी, और नीचे कितना बचा हुआ है दो, एक अपॉन एक लिख लो, तिरछी गुणा कर लो, तो टी बराबर कितना हो गया दो वर्ष, टी बराबर कितना हो गया दो वर्ष। तो किसी को भी इस सवाल में भी डाउट नहीं होना चाहिए। चलो अगला सवाल देखो, ये रहा आपका अगला सवाल। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है, पैंतालीस हजार रुपये की राशि साधारण ब्याज पर आठ वर्ष में सत्तर हजार चार सौ रुपये हो जाती है, प्रति वर्ष ब्याज की दर। अब देखो फिर से दर निकालनी है, इसमें दर निकालनी है। अब देखो ध्यान से देखो, तो हमारे पास फार्मूला होता है एस आई बराबर क्या होता है, पी आर टी बटे क्या होता है हंड्रेड होता है ना। अच्छा यहाँ पर देखो पैंतालीस हज़ार रुपये तो राशि दे रखी है, इसमें तो किसी को डाउट होना नहीं चाहिए, और हमसे आर पूछा गया है, समय दे रखा है आठ वर्ष और बटे कितना हो गया सौ, हमें ब्याज और निकालना पड़ेगा, ठीक है। पैंतालीस हज़ार रुपये की राशि थी, कितनी हो गई सतहत्तर हज़ार चार सौ हो जाती है, ये हो जाती है, इतनी पैंतालीस हज़ार थी, बढ़ के कितनी हो गई सत्तर हज़ार चार सौ हो गई। तो ब्याज कितना मिला सत्तर हज़ार चार सौ में से कितना घटा देंगे यहाँ पर पैंतालीस हज़ार घटा देंगे, तो यहाँ पर कितना जाएगा बत्तीस हज़ार, कितना जाएगा बत्तीस हज़ार चार सौ आ जाएगा। तो ब्याज कितना मिल जाएगा बत्तीस हज़ार चार सौ, मैंने यहाँ पे लिख दिया Simple interest के नीचे, ठीक है। जब आप सत्तर हज़ार चार सौ में से पैंतालीस हज़ार घटाओगे तो बत्तीस हज़ार चार सौ मिल जाएगा। तो ऐसा ही कितना मिल गया बत्तीस हज़ार चार सौ, समझ में आ गया होगा। पैंतालीस हज़ार रुपये राशि थी, बढ़ के कितनी हो गई सत्तर हज़ार चार सौ हो गई। इसका मतलब कितनी बढ़ी, जो एक्स्ट्रा राशि वही तो होती है ब्याज, एक्स्ट्रा राशि कितनी बढ़ी बत्तीस हज़ार चार सौ, तो ऐसा ही कितना हो गया बत्तीस हज़ार चार सौ हो गया। अब दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे हटा दो, ठीक है, एक जीरो से आपका इधर एक जीरो कट जाएगा, सही है। अब यहाँ पर देखो तो आठ से कैंसिल कर लो, आठ चौक बत्तीस, सही है। अब आज चार में भाग जाएगा नहीं तो जीरो और आठ पंजे चालीस। अब पैंतालीस से भाग करेंगे चार सौ पाँच को तो नौ पंजे पैंतालीस, नौ आ जाएगा। तो यहाँ पर आठ आठ नहीं, आर बराबर जो होगा वो नौ परसेंट होगा। आर बराबर कितना होगा, नौ परसेंट, क्योंकि यहाँ पर नौ बचा, इधर आपको कुछ बचा नहीं, तो आर बराबर कितना हो गया, नौ परसेंट हो गया। ठीक है, तो कोई सवाल में थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है। ठीक है, जो हमने स्टार्टिंग में सवाल किए उनमें सीधे सीधे सबकी वैल्यू दे रखी थी। अब जो हमने एक दो सवाल और करे हैं, अभी लास्ट के दो तीन सवाल करे हैं, उनमें क्या था, देखो मिश्रधन भी दे रखा है, तो पहले हमें क्या निकालना पड़ रहा है, वहां पर साधारण ब्याज पहले निकालना पड़ रहा है, फिर फार्मूला लगाना पड़ रहा है। लेकिन फार्मूला हमारे पास एक ही है और उसी का अब तक हमने इस्तेमाल करा हुआ है। चलो नेक्स्ट देखो, ये रहा आपका अगला सवाल और ये आज के लास्ट का अंतिम सवाल है, आज के लेक्चर का अंतिम सवाल है। ठीक है, ये आज के लेक्चर का अंतिम सवाल है, ध्यान से देखिएगा। ठीक है, दो स्रोतों से पंद्रह सौ रुपये पर तीन वर्ष के पश्चात मिले साधारण ब्याज में अंतर तेरह पॉइंट पाँच जीरो का रुपए का अंतर है, उनकी ब्याज की दरों में अंतर पूछा गया है। ठीक है, दो स्रोतों से पंद्रह सौ रुपये पर तीन वर्षों के पश्चात मिले साधारण ब्याजों में तेरह पॉइंट पाँच जीरो का अंतर है, तो ब्याज की दरों में अंतर। देखो जो ब्याज मिल रहा है वो कितने पर निकाल रहे हैं हम लोग, पंद्रह सौ रुपये निका, निकाल रहे हैं, तो ये तो हमारा पी हो गया, समझिएगा, ये तो हमारा पी हो गया। समय कितना हो गया, तीन वर्ष, इसमें किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। अच्छा, ब्याज में अंतर किसकी वजह से आ रहा है? अंतर आपका जो आ रहा है ब्याज में क्यों आ रहा है, क्योंकि दरों में अंतर होगा। देखिए दो अलग अलग, देखो जैसे क्या हुआ, दो अलग अलग बैंकों से उधार लिया गया पैसा, समझ रहे हैं ना, दो अलग अलग बैंकों से उधार लिया गया पैसा, दोनों से ही मान लो दोनों ही बैंक से, बैंक वन और बैंक टू दोनों से ही पंद्रह पंद्रह सौ रुपये उधार लिया गया, समझिएगा, पंद्रह पंद्रह सौ रुपये उधार लिया गया, ठीक है, और तीन तीन वर्ष के उधार लिया गया। जब तीन वर्ष बाद देखा गया तो दोनों के ब्याज में जो अंतर आया, दोनों के जो ब्याज में अंतर आया वो तेरह पॉइंट पाँच जीरो आया। इसको समझिएगा क्वेश्चन का मतलब क्या है, दो दोनों का जो अंतर आया, दोनों के ब्याज का जो अंतर आया तीन वर्ष बाद तेरह पॉइंट पाँच जीरो आया। अब देखो यहाँ पर मूलधन भी समान है, समय भी समान है, तो अंतर क्यों आ रहा है? ब्याज समान आना चाहिए था। अंतर इसलिए आ रहा है कि दो जो है बैंक वन ने और बैंक टू ने अलग अलग दरों पर उधार दिया होगा, अलग अलग दरों पर उधार दिया हो गया होगा, तो दरों में अंतर की वजह से, दरों में अंतर की वजह से आपका ये ब्याज में अंतर आएगा, दरों में अंतर की वजह से ही आपका ब्याज में अंतर आएगा। तो इसको करेंगे कैसे करके देखो, देखो हमारे पास जो एस आई बराबर होगा, ये हम कहें एस आई में अंतर, ब्याज में अंतर, ब्याज में अंतर वो किसके बराबर होगा, पी P into R one minus R two और इंटू टी बटे सौ। समझिएगा, क्योंकि हमसे दरों में अंतर पूछा गया है। ब्याज में अंतर किसकी वजह से आ रहा है? दरों की वजह से अंतर आ रहा है। तो ब्याज में अंतर कितना हो गया? तेरह पॉइंट पाँच जीरो बराबर पी कितना है? पंद्रह सौ रुपये, और हमें निकालना क्या है? R one minus R two निकालना है, और समय कितना है आपका? तीन वर्ष है, और बटे कितना हो जाएगा? सौ। तो दो जीरो से दो जीरो तो कैंसिल हो जाएगा। इतनी सी बात आपको समझ में यहाँ पर आसानी से आ गई होगी। अच्छा, अगर हम तीन से भाग करेंगे ना, तेरह पॉइंट पाँच, तीन चौक बारह और एक बचेगा, तीन पंजे पंद्रह, चार पॉइंट पाँच जीरो हो जाएगा। पंद्रह से कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा पंद्रह में भाग, भाग, भाग जाएगा नहीं पंद्रह से चार पॉइंट पाँच में, तो पॉइंट लगा लेंगे पहले, फिर पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है, ये आ जाएगा इस तरह से। तो यहाँ पर जो R one minus R two हो जाएगा वो जीरो पॉइंट थ्री जीरो या जीरो पॉइंट थ्री परसेंट बोल सकते हैं, जीरो पॉइंट थ्री जीरो परसेंट या फिर जीरो पॉइंट थ्री परसेंट। तो इस तरह से ये सवाल हमने सीखा। तो दरों में अंतर कितना हो गया? जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट कितना हो गया? थ्री परसेंट। तो इस तरह से ये सवाल भी हमने यहाँ पे कर लिया। कैलकुलेशन यहाँ पे समझ में आ गई होगी। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए यहाँ पर, ठीक है। और हमने पहले तीन से कैंसिल किया, तीन से कैंसिल किया तेरह पॉइंट पाँच जीरो को, तो तीन चौक बारह, फिर एक बच गया, फिर हमने पॉइंट लगा के पाँच उतारा, तीन पंजे पंद्रह, जीरो आ गया। फिर हमने पंद्रह से कैंसिल किया चार पॉइंट पाँच जीरो को, तो भाग जाएगा नहीं, तो पहले पॉइंट लग जाएगा, फिर आप पाँच उतार लोगे तो पाँच दस पैंतालीस और जीरो, तो जीरो पॉइंट थ्री जीरो परसेंट या फिर जीरो पॉइंट थ्री परसेंट, तो दरों में अंतर हो गया जीरो पॉइंट थ्री परसेंट। तो इस सवाल का आंसर हो गया जीरो पॉइंट थ्री परसेंट। तो मेरे प्यारे साथियों, आज के लेक्चर में हमने इतना ही पढ़ना था। <coughs> फिर से मैं यहाँ पर आपको रिमाइंड करा दूं कि हमने क्या क्या निकालना सीख लिया। पहले हमने निकालना सीखा ब्याज, ब्याज कैसे निकालते हैं, मतलब Simple interest कैसे निकालते हैं, मूलधन निकालना सीखा, दर निकालना सीखा, ठीक है, समय निकालना सीखा, और यहाँ पर दरों में अंतर वाला एक क्वेश्चन किया, ये सवाल भी किया। तो हमने सब कुछ यहाँ पे निकालना सीखा। लेकिन केवल इतने ही सवाल एग्जाम में नहीं बनते हैं आपके, इतने ही सवाल हमें इस टॉपिक में नहीं पढ़ने होते हैं। बहुत सारे सवाल ऐसे होते हैं इनमें भाषा चेंज करके पूछा जाता है। जैसे मैं बात करूं कि भाई कोई धनराशि जो है पाँच वर्ष में दो गुना हो जाती है, पाँच वर्ष में दो गुना हो जाती है, तो छः वर्ष में कितने गुना हो जाएगी, है ना। तो गुने वाले सवाल पूछे जाते हैं। तो गुने वाले सवाल जो है लेक्चर नंबर टू में पढ़ेंगे। सभी साथी ध्यान रखें, लेक्चर नंबर टू बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साधारण ब्याज जो है में Simple interest में लेक्चर नंबर टू सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है। उसमें बस हमने दो ट्रिक पढ़नी है, दो ट्रिक पढ़नी है। हालांकि जो हमने फार्मूला पढ़ा हुआ है एस आई बराबर पी आर टी बटे हंड्रेड, उसका भी इस्तेमाल उसमें हो जाता है। लेकिन अगर ट्रिक से पढ़ लोगे तो ट्रिक से थोड़ा आसान हो जाता है, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रहता उस सवाल में। तो ट्रिक बताऊंगा, दो तरह के सवाल होंगे उसमें, लेक्चर नंबर टू में और लेक्चर नंबर थ्री में जो बचे कुछ सवाल रह जाएंगे, मिक्स सवाल होंगे, वो लेक्चर नंबर थ्री में करा देंगे। ठीक है, तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और आप घर पर बैठकर बेहतर तरीके से स्टडी करते रहिए। कोई भी डाउट है तो फिर से बोल रहा हूँ, जिस नाम से आपका बैच है उस नाम से आपका चैटिंग ग्रुप बना रखा है। जैसे ही आप मोबाइल ऐप में एंटर करोगे, एंटर करते ही आपको नीचे एक बीच में रेड कलर में रेड रेड स्टोर लिख के आ रहा होगा। स्टोर के दाईं तरफ आपका एक चैट का ऑप्शन होगा, चैट पे क्लिक करोगे, क्लिक करोगे वहाँ पर आपका ऊपर एक सर्च का ऑप्शन आ रहा होगा, सर्च में करोगे, आपके अपने बैच का नाम लिखोगे, सर्च करोगे, फिर उसमें जैसे ही आपका सर्च करोगे आपका बैच का, अपना बैच का चैटिंग वाला ग्रुप आ जाएगा, उस पर क्लिक करोगे। आप हमसे कोई भी इमेज भेजकर सवाल पूछ सकते हैं या फिर चैट भी कर सकते हैं। इवन जितने भी विद्यार्थियों ने, जितने भी हमारे प्यारे साथियों ने ये कोर्स परचेज कर रखा है, वे सभी साथी आपस में भी चैट कर सकते हैं। आप सभी साथी किसी को भी डाउट होता है तो हमसे पूछ सकते हैं। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद। Bye bye, tata.